Hello everyone, welcome to the Allusion. The Allusion के इस वीडियो में हम लोग आज पढ़ेंगे Rwanda genocide के बारे में, जानेंगे रवांडा नरसंहार क्या था और हाल ही में ये इतना न्यूज में क्यों है। देखिए, न्यूज में इसलिए है क्योंकि 2021 में Rwanda genocide को हुए 26 साल हो गए हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा न्यूज में है। और सबसे ज़्यादा चर्चा में इसलिए है क्योंकि Rwanda genocide को लेकर फ्रांसीसी जांच पैनल ने एक रिपोर्ट निकाला है और इस रिपोर्ट में तत्कालीन फ्रांसीसी सेना की भूमिका पर सवाल उठाया गया है। अब सवाल क्या उठाया गया है और क्यों उठाया गया है ये आगे हम लोग जानेंगे। लेकिन जैसे ही ये रिपोर्ट सामने आता है सार्वजनिक रूप से, उसी समय फ्रांस के जो वर्तमान में राष्ट्रपति है emmanuel macron, ये सामने आते हैं, रवांडा नरसंहार में अपने देश की भूमिका को स्वीकार करते हैं और इस चीज़ को स्वीकार करते हुए रवांडा से माफ़ी मांगते हैं, क्षमा मांगते हैं। अब इनका भूमिका क्या है, इन्होंने क्यों माफ़ी मांगा, इन सभी बातों को आगे समझेंगे। लेकिन पूरी कहानी जानने से पहले मैं चाहता हूं कि आप ब्रीफ में इसको जरूर सुनें। देखो, रवांडा में दो समुदाय के लोग ज़्यादा हैं, एक है हुतू और दूसरा है तुत्सी। हुतू जो है ये करीब 85% है और बाकी बचा हुआ 15% ये है तुत्सी। तो आप कह सकते हैं कि हुतू बहुसंख्यक है और तुत्सी जो है ये अल्पसंख्यक है। लेकिन अल्पसंख्यक होने के बावजूद भी रवांडा पर लंबे समय तक शासन किया था तुत्सी ने। ये बात रास नहीं आई हुतू समुदाय के लोगों को और उन्नीस सौ उनसठ में हुतू विद्रोहियों ने तुत्सी राजतंत्र को खत्म कर दिया और यहाँ पर तख्ता पलट कर दिया। इसके बाद हुतू समुदाय के अत्याचारों ने तुत्सी लोगों को मारना शुरू किया, मतलब उसको देखा नहीं गया। मारने के पीछे देखो एक कारण है, वो मैं आगे बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर मारना जैसे ही चालू होता है उसी समय तुत्सी लोग भागकर युगांडा चले जाते हैं। यहाँ पर जितने भी देश हैं उनको मैं आपको बड़े मैप में दिखाऊंगा ताकि आपको ये चीज़ और अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। तो जैसे ही ये भागते हैं तो कोई भी अपने देश को, अपनी जन्मभूमि को छोड़कर भागेगा तो वो फिर वापस आना चाहेगा। ठीक यहाँ पर यही हुआ। अपने देश पर फिर से कब्जा पाने के लिए तुत्सी लोगों ने रवांडा पैट्रियाटिक फ्रंट के नाम से एक विद्रोही संगठन बनाया और इसकी स्थापना की। फिर इसने 1990 में रवांडा में वापसी करके कत्लेआम शुरू कर दिया। बाद में उन्नीस सौ तिरानवे में देश में शांति तो स्थापित हो गई, खैर वो ज़्यादा शांति तो है नहीं अभी भी, खैर शांति स्थापित हो गई, ये एक तरीके से आप कह सकते हो। तो ये एक ब्रीफ नॉलेज है। अब इस चीज़ को और समझने के लिए आपको मैं ले चलता हूँ मैप की ओर।
ओके, ये है मैप, ये है हमारा प्यारा भारत। और रवांडा जाने के लिए आपको अरेबियन सी क्रॉस करके अफ्रीका महादेश में आना होगा और अफ्रीका महादेश के बीच में डेमो रिपब्लिक ऑफ कोंगो के बगल में एक छोटा सा देश मिलेगा, ये है रवांडा। रवांडा और डेमो रिपब्लिक ऑफ कोंगो हाल ही में न्यूज में भी था, लेकिन रवांडा इस न्यूज के कारण चर्चा में है। लेकिन डेमो रिपब्लिक ऑफ कोंगो ये चार पाँच दिन पहले भी न्यूज में था। क्यों था? क्योंकि देखो, रवांडा के बगल में डेमो रिपब्लिक ऑफ कोंगो में एक शहर मिलेगा जहां पर रवांडा और डेमो रिपब्लिक ऑफ कोंगो का बॉर्डर लगता है। इस शहर का नाम है गोमा। गोमा शहर के बगल में यहाँ पर एक आपको वॉल्केनो दिखेगा, ज्वालामुखी दिखेगा, जिसका नाम है NyiragongoVolcano. ये हाल ही में विस्फोट किया है और विस्फोट जैसे ही ये किया, इसका सारा लावा आसपास के क्षेत्र में जाकर बिखर गया। इतना लावा निकला कि इसका लावा गोमा शहर तक भी आ गया। तो जैसे ही ये शहर तक आता है, पूरा शहर जलकर राख हो चुका है। खैर वो एक अलग टॉपिक है, लेकिन हम लोग यहाँ जानते हैं रवांडा के बारे में। देखो, रवांडा में जाने से पहले आपको मैं ले चलता हूँ बुरुंडी में। ये है रवांडा के बगल में बुरुंडी। बुरुंडी की जो सीमा है ये Tanzania, Demo Republic of Congo और रवांडा से लगती है। अब बुरुंडी और रवांडा के राष्ट्रपति जो थे ये थे हुतू समुदाय से। अब दोनों प्लेन में जा रहे थे, प्लेन को क्रैश करा दिया गया, एक मिसाइल दाग दी गई प्लेन में, प्लेन पूरी तरीके से बिखर गया, टूट गया, ब्लास्ट कर गया और दोनों के दोनों राष्ट्रपति एक ही दिन चल बसे। इसका क्रोध झेलना पड़ा तुत्सी को और तुत्सी यहाँ से निकल करके भागे युगांडा में। युगांडा आपको मिलेगा रवांडा के नॉर्थ की ओर। तो ये आप देख रहे हैं, ये है युगांडा। युगांडा बाद में बहुत ज़्यादा रवांडा में अपनी भूमिका को दिए हैं, बाद में हम लोग युगांडा को भी जानेंगे, लेकिन यहाँ पर आप देखें कि ये भाग कर गए युगांडा में। तो ये है मैप और इस देश का लोकेशन आप याद देखो, लोकेशन तो आप याद रखो ही, कम से कम आप जिस धरती पर रहते हो वहाँ पर आप ज़रूर जानो कि हम जहाँ रहते हैं हमारे बगल में कौन सा देश है, कौन सा देश कहाँ है। यहाँ SAUDIARABIA है, ये इजिप्ट है, ये डेमो रिपब्लिक ऑफ कोंगो है, ये अंगोला है, ये ये जाम्बिया है, ये तंजानिया है, ये केनिया है, ये चैड है, ये मोरक्को है। ये सब चीज़ जानो, यूरोप के भी देश को जानो। यहाँ पर आपको मिलेगा फ्रांस, ये भी रिलेटेड है रवांडा से, तो फ्रांस भी यहाँ पर है, जर्मनी इसके बगल में है, पोलैंड है, बेलारूस है। बेलारूस भी हाल ही में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, तो इस पर आपको वीडियो मिल जाएगा हमारे इस चैनल पर, यदि आप उसको देखना चाहते हो तो जाके उसको देख सकते हैं। पोलैंड आपको मिलेगा, लिथुआनिया मिलेगा, लथविया मिलेगा, एस्टोनिया मिलेगा, नॉर्वे मिलेगा, स्वीडन मिलेगा, फिनलैंड मिलेगा और यहाँ पर मिलेगा धरती का सबसे बड़ा देश रशिया, रशियन फेडरेशन। तो ये यहाँ पर है। इसके बगल में आपको मिलेगा मंगोलिया, ये है चाइना जहाँ से कोरोना वायरस निकला है। ये आपको वुहान दिख रहा होगा, ये है वुहान, यहीं से इस वायरस ने जन्म लिया। खैर वो अलग टॉपिक है। यहाँ पर आपको मिलेगा नॉर्थ कोरिया, यहाँ पर आपको मिलेगा साउथ कोरिया, ये है जापान। देखो ये मैं थोड़ा सा आपको इस चीज़ का वो बता रहा हूँ कि आप मैप को थोड़ा सा देखो। मैप यदि नहीं देखोगे तो बहुत आगे जाकर परेशानी होने वाली है। तो मैप को देखो और इंडिया के दूसरी साइड आपको यहाँ मिलेगा यूएसए, जो धरती का सबसे पावरफुल देश माना जाता है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, ये यहाँ पर मिलेगा। तो खैर ये है हमारा मैप और यहाँ पर आपको मिलेगा रवांडा, बुरुंडी, युगांडा और Demo Republic of Congo, Tanzania, ये सब देश। तो आपने मैप को देखा, अब चलते हैं हम लोग थ्योरी पर और जानते हैं अच्छे से इस कहानी को आखिर हुआ क्या है। अब हम लोग जानते हैं विस्तार से कि नरसंहार की शुरुआत आखिर कैसे हुई। देखो, डेट है 6 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, तीस साल भी नहीं हुए हैं, मेरे जन्म के बाद का ये घटना है, तो मैं तो इसका जीता जागता सबूत हूँ। तो देखो, 6 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को रवांडा के राष्ट्रपति जुवेनाल और बुरुंडी के राष्ट्रपति सिप्रियन ये एक विमान से जा रहे थे जिसमें और भी व्यक्ति बैठे हुए थे, लेकिन ये खास तौर पे दो व्यक्ति थे जो राष्ट्रपति थे। अब इस विमान को गिरा दिया जाता है एक मिसाइल के द्वारा। ये आज तक पता नहीं चला है कि ये मिसाइल किसने दागी थी, इसलिए ये अभी तक पता नहीं चल पाया है कि आखिर ये घटना को अंजाम किसने दिया। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात जो आती है सामने, जिसके बाद ये नरसंहार शुरू हुआ, वो हुआ इस एक्सीडेंट के बाद। चूँकि ये जो दोनों राष्ट्रपति थे, ये दोनों थे हुतू समुदाय से, हुतू कबीले से। अब हुतू समुदाय के लोगों को ये लगा कि भाई इन लोगों को हम लोगों ने तख्ता पलट करके भगा दिया, वही ये लोग फिर से आ गए और बदला लिए। बस यही एक बात जो कि पूरे देश में कत्लेआम मचा देता है। और हुतू समुदाय ने आरोप पूरा का पूरा रवांडा पैट्रियाटिक फ्रंट पर लगाया और पूरा जिम्मेदार उसे ठहरा गया जो तुत्सी समाज के द्वारा चलाया जाता था। इसके बाद क्या होना था? इसके बाद होना था कत्लेआम। तुत्सियों को मारना शुरू किया गया। अब देखो मारना कैसे शुरू हुआ, सिर्फ मारा ही नहीं गया, बलात्कार इतने किए गए हैं उसकी कोई सीमा नहीं है। रेप इतना हुआ है यहाँ पर महिलाओं का, उसकी कोई सीमा नहीं है। न्यूयॉर्क टाइम पर एक रिपोर्ट भी आपको मिल जाएगा, आप नेट, नेट में सर्च करोगे तो। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कत्लेआम मचाया गया, तुत्सियों को मारा गया, महिलाओं को मारा गया, बच्चों को मारा गया। कहा ऐसा जाता है कि 100 दिन के अंदर करीब 10 लाख लोगों को मार करके और मौत के घाट उतार दिया गया। कारण क्या था? हुतू समुदाय के दो राष्ट्रपति का मारा जाना। उसके बाद हुतू पूरा गर्म हो जाते हैं और इस काम को अंजाम देना शुरू करते हैं। लेकिन जो आरपीएफ है, आरपीएफ मतलब रवांडा पैट्रियाटिक फ्रंट, इसका कहना यह है कि विमान को हुतू लोगों ने ही गिराया है, हुतू समुदाय के लोगों ने ही इस विमान को गिराया है और जानबूझकर गिराया है इस हिंसा के लिए, ताकि वो हम लोगों को फिर से मार सके। ये बात तुत्सी के द्वारा कहा गया। बाद में इसको ज़्यादा माना नहीं गया क्योंकि जिस पर ज़्यादा जोर होता है वो सबसे अधिक बड़ा दिखता है। तो यहाँ पर तुत्सी छोटे दिखे और हुतू समुदाय थोड़ा हावी हो गए, तो इसमें हत्या का दौर चालू हुआ। इतनी हत्याएं हुई कि तुत्सी समाज के लोग जान बचाने के लिए जिस घर में छुपते थे उस घर को जला दिया जाता था। किसी स्कूल में जाकर छुपते थे तो उस स्कूल पर बुलडोजर चलवा दिया जाता था, सभी लोगों को मार दिया जाता था। फिर भी ये लोग नहीं माने। फिर लोगों के द्वारा चर्च चुना गया कि चलो भाई चर्च में जाकर छुपते हैं। चर्च में जैसे ही छुपे तो वहाँ पर पादरी जो होते हैं वो धर्म के रक्षक, वो धर्म को छोड़ करके और हाथ में कटार उठा लिए। फिर वहाँ पर उनके द्वारा उन लोगों को मारा जाता है और पूरा चर्च भी लाल कर दिया जाता है। देखो यहाँ पर इतना उस समय रेप किया गया महिलाओं की। इसके बाद रवांडा में न जाने कितने ऐसे बच्चे पैदा हो गए। आप समझ सकते हो क्या मैं आगे अब अब इस पर ज़्यादा बोलूँगा नहीं क्योंकि उतना ही बुरा लगता है इस genocide के बारे में जब भी मैं बताता हूँ या पढ़ता हूँ। तो ये हालत वहाँ पर थी। लेकिन 7 अप्रैल से जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे के बीच, करीब तीन महीने के बीच में यहाँ पर पूरी तरीके से वो 15 परसेंट की जो आबादी है उसको मार करके और तहस नहस कर दिया जाता है। अब यहाँ पर आपका सवाल होगा कि आखिर इस नरसंहार का नेतृत्व कर कौन रहा था, उकसा कौन रहा था? तो देखिए, इस नरसंहार का नेतृत्व कर रहा था रवांडा की सेना और इंटरना हामवे नाम की एक हुतू मिलिशिया के द्वारा इसका नेतृत्व किया जा रहा था। अब हम लोग जानते हैं कि नरसंहार में फ्रांस की भूमिका क्या थी। अब देखिए, जैसे भारत एक कॉलोनी था इंग्लैंड का, उसी तरह रवांडा भी एक कॉलोनी था फ्रांस का। जैसे यहाँ पर अंग्रेजों ने राज किया, उसी तरह रवांडा पर फ्रांसीसियों ने राज किया। तो चूंकि यहाँ पर फ्रांसीसियों का बहुत ज़्यादा दबदबा रहा है, इसलिए आज भी वहाँ पर फ्रांसीसी प्रभाव बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। जब ये genocide हो रहा था तो उस समय हुतू सरकार को फ्रांसीसियों का समर्थन प्राप्त था। चूंकि यहाँ पर फ्रांसीसी उस समय थे, फिर भी यहाँ पर कुछ नहीं किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक उस समय फ्रांस ने हुतू सरकार के समर्थन में अपनी सेना भेजी, लेकिन उसने नरसंहार को रोका नहीं, होने दिया कि मार लो, जितना काटना है काट लो। मौजूद फ्रांसीसी सैनिक न केवल लोगों को मरते हुए देखा बल्कि हत्याओं में शामिल भी हुआ। वो खुद भी ऐसे रिपोर्ट सामने आए हैं जिसमें बहुत सारे ऐसे फ्रांसीसी सैनिक को यहाँ पर दर्शाया गया है कि जिसने हुतू के साथ मिलकर उसने भी genocide को अंजाम दिया है, नरसंहार को अंजाम दिया है।
अब हम लोग जानते हैं कि ख़त्म कैसे हुआ, ये नरसंहार ख़त्म कैसे हुआ। उन्नीस सौ चौरानवे में नरसंहार बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो पड़ोसी देश जो है युगांडा, यहाँ पर उसने एंट्री मारी और अपनी सेना को रवांडा में भेज दिया। सैनिक जाते हैं रवांडा में और रवांडा की जो राजधानी है किगाली, यहाँ पर जाके वो कब्जा कर लेते हैं और इस नरसंहार को पूरी तरीके से ख़त्म करते हैं। ये है एक छोटा सा जानकारी जो कि rwanda genocide पर है। यहाँ पर एक रिपोर्ट पढ़ सकते हैं जो एक माँ बेटी का रिपोर्ट है, जिसने न्यूयॉर्क टाइम्स में बताया था कि आप ये खुद पढ़ लेना, मैं ये पीडीएफ में आपको दे दूंगा, क्योंकि फिर मैं वो बताऊंगा रेप के बारे में तो मुझे खुद अच्छा नहीं लगेगा कि क्या मैं बता रहा हूँ। तो ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वहाँ पर जाएं, डेली का डेली करंट अफेयर और डेली इवेंट शो भी उसमें रोज़ डेली डाला जाता है, आपको डेली अपडेट मिलेगा। टीचर्स के लिए बहुत सारे बैच हैं, मैथ है, और आगे आने वाले समय में और भी इसमें बहुत सारे ऐसे कोर्स को लॉन्च किया जाएगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। तो आप इसको पढ़ लेना। तो ये एक छोटा सा जानकारी था जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर आपने जाना कि फ्रांसीसियों का क्या रोल था और क्या नहीं था। आशा करते हैं कि ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। यदि लेक्चर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you for listening. God bless you all.